नमस्कार दोस्तों, मैं हूं dr amit maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO, Metas Overseas Limited. Friends, हम में से बहुत सारे युवा साथी ना एक नए business का शुभारंभ करना चाहते हैं और उनके मन में एक बहुत बड़ा प्रश्न होता है कि अगर business शुरू करना है ना तो मुझे किस इंडस्ट्री में जाना चाहिए। इंडस्ट्री का सिलेक्शन करने के साथ साथ ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न होता है कि भाई business का सिलेक्शन करते समय मुझे ये कैसे पता लगे कि कौन सी इंडस्ट्री, कौन सा business, कौन सा प्रोडक्ट या किस तरह की सर्विस मेरे लिए बेस्ट होगी जिससे मैं अपने जीवन में अपार सफलता हासिल कर सकूं। तो आज इसी विषय पर हम बात करेंगे, how to select a highly profitable business. एक हाईली profitable business को कैसे हम सिलेक्ट करें। ध्यान रखिएगा, किसी भी business का सिलेक्शन करते समय ना हमें छह बेसिक एलिमेंट जरूर देखने चाहिए और जिस business में ये सारे एलिमेंट्स पाएं वो business दुनिया का सबसे बेहतरीन business हो सकता है जहां आप अपार सफलता हासिल कर सकते हैं। तो वो छह एलिमेंट्स क्या हैं वो समझना बहुत जरूरी है। तो बात करते हैं एलिमेंट्स फॉर successful business. सबसे पहली बात, हाई टिकट प्राइस। फ्रेंड, जो business आप करना चाहते हैं ना वह जरूर चेक करें कि जो प्रोडक्ट या जो सर्विस आप अपने कंज्यूमर को देना चाहते हैं वो नॉर्मल टिकट प्राइस का है, एवरेज टिकट प्राइस का है या हाई टिकट प्राइस का है। ध्यान रखिएगा, हाई टिकट प्राइस का जो प्रोडक्ट या सर्विस होता है ना उसमें रेशियो ऑफ प्रॉफिट बहुत बड़ा होता है, इसीलिए सबसे पहले उसका टिकट प्राइस जरूर चेक करें। टिकट प्राइस का मतलब है कि उस प्रोडक्ट या उस सर्विस का कितना प्राइस है, कितनी प्राइस मनी एक कंज्यूमर उस प्रोडक्ट या सर्विस को खरीदने के लिए, देने के लिए तैयार है। दूसरा, H N I clients. Friends, बहुत सारे लोग ना ऐसे business का सिलेक्शन कर लेते हैं जहां पर वो प्रोडक्ट एक एवरेज पीपल के लिए होता है, जहां पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, बजट की प्रॉब्लम होती है, फाइनेंस की प्रॉब्लम होती है, पैसे को लेकर प्रॉब्लम होती है। वो प्रोडक्ट की वैल्यू से ज़्यादा वैल्यू जो देता है ना वो उस प्रोडक्ट के प्राइस को देता है और इसीलिए वो हमेशा प्राइस सेंसिटिव मार्केट में रिसर्च करता रहता है कि कौन वो प्रोडक्ट उनको सबसे सस्ता दे सकता है। इसीलिए ज़रूरी है अगर आपका क्लाइंट एच एन आई है, हाई नेटवर्क इनकम क्लाइंट है, तो वहां पर उसको पैसे की तंगी नहीं है, उसे बेस्ट क्वालिटी चाहिए, बेस्ट प्रोडक्ट चाहिए, अच्छी सर्विसेज चाहिए। अगर आप ऐसे क्लाइंट का सिलेक्शन करते हैं तो समझ लीजिए आप एक बेहतर इंडस्ट्री में हैं। इसीलिए ज़रूर देखें कि कौन सी ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें एच एन आई क्लाइंट आपको आसानी से मिल सकते हैं। हाई प्रॉफिट मार्जिन। फ्रेंड, कहते हैं ना कि आज का जो, आज की जो इंडस्ट्री है ना बहुत कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री है और कॉम्पिटिटिव इंडस्ट्री में सबसे ज़्यादा कंपटीशन कहाँ है, जहां पर लो प्राइस कंपटीशन होता है, जहां पर प्राइस वॉर होता है। साथ ही साथ जहां पर business में एंट्री बैरियर है ना वो बहुत छोटा है। कोई भी business करने वाला व्यक्ति, कोई भी, अ, पर्सन, कोई भी युवा, कोई भी स्टार्टअप आसानी से उस लाइन में घुस सकता है। ऐसी इंडस्ट्री में कंपटीशन की जो, अ, संभावनाएं होती हैं वो बहुत अधिक होती हैं, जिसकी वजह से आप कभी भी हाईली profitable business नहीं कर पाते। इसीलिए ये जरूर देखें कि कौन सा ऐसा business है जहां कंपटीशन कम है, जिसमें घुसने के लिए बहुत बड़ा investment लगता है, ताकि कोई भी साधारण व्यक्ति आसानी से उस business में ना घुस सके। जब नॉर्मल पीपल उस business में नहीं घुस पाएंगे, जनरल पीपल नहीं घुस पाएंगे, तो उस business में जो प्रॉफिट मार्जिन होगा वो भी बहुत बढ़िया होगा। तो हाई प्रॉफिट मार्जिन होना चाहिए। उसके बाद solution of a common problem. ज़्यादातर क्या होता है कि जो प्रोडक्ट और सर्विसेज है ना, उसका मैन्युफैक्चरर या उसका सप्लायर या उसका सर्विस प्रोवाइडर ये समझ ही नहीं पाता है कि मेरा प्रोडक्ट कौन सी प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर आया है। अगर आपका प्रोडक्ट या आपकी सर्विस किसी कस्टमर की बेहतर प्रॉब्लम का सोल्यूशन लेकर आया ना, तो समझ लीजिए आपका प्रोडक्ट मार्केट में बिकना ही बिकना है। साथ साथ ये भी ध्यान रखें, ऐसी इंडस्ट्री का चयन करें जहां पर लो कंपटीशन हो। अब लो कंपटीशन का कारण क्या है? एक तो हाई टिकट प्राइस है, एच एन आई क्लाइंट है, और उस business में एंट्री बैरियर बहुत टफ है। मतलब बड़ी investment के साथ या बड़े सेटअप के साथ उस business का शुभारंभ किया जा सकता है, या लंबे समय में उसका सेटअप बनाया जाता है, जिसकी वजह से स्मॉल स्केल business ओनर उसमें घुस ही नहीं पाता। तो यहां पर आपको लो कंपटीशन मिलता है। साथ ही साथ फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी उस business में होनी चाहिए। मतलब business ऐसा होना चाहिए जो अपने सैचुरेशन पे ना पहुंचा हो। कई बार हमने देखा है कि हम ऐसी इंडस्ट्री में आ जाते हैं और पता लगता है उसमें कंपटीशन तो है ही, प्राइस वॉर तो है ही, साथ ही साथ वो इंडस्ट्री अपने टॉप लेवल तक पहुंच चुकी है, अब तो उसमें केवल गिरने की संभावना है। इसीलिए ये सिलेक्शन करना कि जिस इंडस्ट्री में हम आ रहे हैं उसकी फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी कितनी है, अगले 10 साल, 15 साल, 20 साल, 25 साल, 30 साल तक वो इंडस्ट्री कहाँ जाने वाली है, कितना बड़ा मार्केट शेयर है, कितना उसका कंज्यूमर बैंक है, ये सारी चीज़ें हमें ज़रूर देखनी चाहिए। आज ऐसी एक इंडस्ट्री के बारे में आपको बता रहा हूँ, stainless steel modular kitchen का business. आज कोई भी person stainless steel modular kitchen का business करता है ना, तो उसको एक बहुत बड़ा डिस्प्ले शोरूम बनाना है, बहुत बड़ी फैक्ट्री का सेटअप करना है, फिर जाके उस business को, प्रोडक्ट को डेवलप करने के बाद एक ब्रांड जनरेट करना है, तब जाके वो कंज्यूमर तक अपने ब्रांड को पहुंचा पाएगा। क्योंकि एच एन आई क्लाइंट हमेशा ब्रांड लेना पसंद करता है, हाई क्वालिटी प्रोडक्ट लेना पसंद करता है। तो उसी का एक रोल मॉडल है जिसको हम बोलते हैं FLB। अब FLB मतलब फ्लाई लाइट business. तो फ्लाई लाइट business क्या है? एक ऐसा business जहां पर आपकी ऑपरेटिंग कॉस्ट कुछ भी नहीं है, ना आपको बहुत बड़े शोरूम का रेंट देना है, ना आपको बहुत अधिक खर्चा करना है, ना आपको बहुत अधिक स्टाफ रखना है, जिसकी वजह से उस business को फ्लाई लाइट business कहते हैं। मतलब इतना हल्का उसका business मॉडल है कि कोई भी व्यक्ति आसानी से उस business को कर सकता है। तो ये business अपॉर्चुनिटी आपके लिए है। इसके बारे में समझने के लिए ना सबसे पहले हमें उस, हमें उस इंडस्ट्री को समझना होगा जिस इंडस्ट्री के बारे में बात कर रहा हूं। हम बात कर रहे हैं लाइफस्टाइल इंडस्ट्री की। और फ्रेंड, जैसे ही लाइफस्टाइल वर्ड जुड़ जाता है ना, तो लोगों को पता है कि यहाँ लग्जरी की बात हो रही है, यहाँ ग्लैमर की बात हो रही है, यहाँ शो ऑफ की बात हो रही है, यहाँ एच एन आई क्लाइंट की बात हो रही है, जहां पर पैसे की नहीं प्रोडक्ट की वैल्यू है और हर व्यक्ति बढ़ चढ़ कर पैसा खर्च करने के लिए तैयार है। अगर आप चारों तरफ देखें तो आपके चारों तरफ या तो नया कंस्ट्रक्शन हो रहा है या रिनोवेशन हो रहा है। आप देख लीजिए, इंडिया एक डेवलपिंग कंट्री है और यहाँ पर डेवलपमेंट अगले 200 साल तक भी लगातार चलता रहेगा। नई नई बिल्डिंग, नया इंफ्रास्ट्रक्चर, नए ऑफिसेज, नए प्रीमिसेस, बहुत सारी चीजें लगातार डेवलप होती रहेंगी। आप देखेंगे आपके चारों तरफ नए नए घर बन रहे हैं, मकान बन रहे हैं, कोठी बन रही हैं, फ्लैट्स बन रहे हैं, विलास बन रहे हैं, फार्म हाउसेज बन रहे हैं, बंगलोज बन रहे हैं। हमारे देश में जैसे जैसे लोगों की परचेजिंग पावर बढ़ रही है ना, तो वो फ्लैट्स के अलावा विलास, फार्म हाउसेज, बंगलोज में भी शिफ्ट हो रहे हैं। और जितने इस तरह के क्लाइंट होते हैं ना, वो एच एन आई क्लाइंट कहलाते हैं, हाई नेटवर्क इनकम क्लाइंट कहलाते हैं, जिनके लिए प्रोडक्ट और सर्विस की वैल्यू है, प्राइस की कोई वैल्यू नहीं है। तो यहाँ पर इस तरह के बहुत सारे चीजें डेवलप आपके आसपास हो रही है, या तो कंस्ट्रक्शन या रिनोवेशन। ऐसे में इन सभी जगह पर kitchens, vanities, wardrobes, storage cabinet और स्टील इंटीरियर की जरूरत बहुत ज्यादा पड़ रही है। क्यों पड़ रही है स्टील इंटीरियर की जरूरत? क्योंकि आने वाले समय में पेड़ों की संख्या लगातार घटती जा रही है, जिसकी वजह से वुड एक ऐसा प्रोडक्ट होने वाला है जो बड़ी मुश्किल से अवेलेबल होगा, और उसका राइट ऑल्टरनेट क्या होगा। एक प्रॉब्लम और भी है वुड के साथ, आने वाले समय में वुड खत्म तो होता जा रहा है, लेकिन साथ साथ वहां सबसे बड़ी प्रॉब्लम टर्माइट की भी है। एक एच एन आई क्लाइंट ना अच्छा investment करने के लिए तैयार होता है, लेकिन उसका सारा का सारा प्रोडक्ट दीमक खा जाता है। इसीलिए वो चाहता है एक ऐसा सॉल्यूशन जहां पर एक बार प्रोडक्ट खरीदने के बाद लॉन्ग लाइफ उसको इस्तेमाल कर सके। तो ऐसे में इन सभी चीजों की जरूरत पड़ती है और Mettas Lifestyle का brand Metas Overseas Limited stainless steel modular kitchen manufacturing में इंडिया की लार्जेस्ट कंपनी है। अब इस business को शुरू कैसे कर सकते हैं? ट्रेडिशनल मेथड से भी कर सकते हैं, फिर मैं आपको बताऊंगा FLB तरीका क्या है। अगर कोई भी पर्सन इस business को ट्रेडिशनल मेथड से शुरू करता है तो सबसे पहला जो ऑप्शन होता है वो होता है एक्सक्लूसिव प्रीमियम फ्रेंचाइजी शोरूम, जहां पर एरिया चाहिए 2000 से 3000 स्क्वायर फीट। और आपको पता है फ्रेंड्स, अगर आपकी ओन साइट नहीं है तो 2000 से 3000 स्क्वायर फीट का एरिया 4 से 5 लाख रुपए रेंट पर मिलता है। हमारे काफी सारे शोरूम 4 लाख, 5 लाख, 6 लाख, 8 लाख रुपए पर मंथ रेंट पर भी हैं। और वहां पर जो investment आता है एक शोरूम का 60 से 70 लाख रुपए का investment आता है, तब जाके वो शोरूम बनके तैयार होता है। और एक शोरूम की जो ऑपरेटिंग कॉस्ट होती है ना, वो 10-12 लाख रुपए से लेकर 15-16 लाख रुपए तक होती है। 10 से 15 लाख का ऑपरेटिंग कॉस्ट होता है जब इतना बड़ा शोरूम बना होता है। दूसरा मेथड क्या है? वो मेथड है फ्रेंचाइजी। फ्रेंचाइजी थोड़ा छोटा शोरूम होता है, 1200 से 1500 स्क्वायर फीट की जगह चाहिए, 35 से 40 लाख रुपए, 30 से 35 लाख रुपए, वेरी करता है एरिया टू एरिया। तो इतना investment आता है और इस शोरूम का खर्चा भी 5 लाख रुपए से 7 लाख रुपए पर मंथ होता है। उसके बावजूद भी ये लंबे समय तक बहुत बड़ा प्रॉफिट कमा रहे हैं। पिछले 2012 से आज तक हम लगातार शोरूम बनाते जा रहे हैं और हमारा शोरूम, हर शोरूम अपने आप में एक माइलस्टोन है जो बहुत अच्छी इनकम जनरेट करता है। उसके बाद हमारा नेक्स्ट स्मॉल स्केल जो सेटअप है वो क्या है? डीलरशिप। और डीलरशिप में हमें मिनिमम एरिया रिक्वायर्ड है दो तीन सौ से पाँच सौ स्क्वायर फीट, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ स्क्वायर फीट तक वो बन जाता है, जिसकी investment आती है 12 से 15 लाख रुपए। फ्रेंड्स, 12 से 15 लाख इन्वेस्ट करने के बाद भी ना 1.5 से 2 लाख रुपए पर मंथ उनका खर्चा होता है। मैंने कहा ये ट्रेडिशनल तरीका है। ट्रेडिशनल तरीके का मतलब जहां पर पूरा सेटअप बनाकर business का शुभारंभ किया जाता है। आज भी हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम इस तरह से चल रहे हैं और लोग इस तरह से हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करके आसानी से अपने business को एक बड़े स्केल पर करते हैं। लेकिन हमने एक चीज को स्टडी किया और हमने ध्यान से देखा कि हमारे आज भी जो एच एन आई क्लाइंट है ना, वो इतने बड़े बड़े डिस्प्ले शोरूम होने के बाद भी शोरूम पर आने के लिए तैयार नहीं है। वो ये चाहते हैं कि कंपनी का कोई एग्जीक्यूटिव उनके पास आए, उसके पास सैंपल हो, उसके पास दिखाने के लिए सारा मॉडल हो और वो आसानी से अपने घर बैठकर ही ऑर्डर को फाइनल कर दें।
तो ऐसे में हमने एक नया business मॉडल निकाला जिसको हम बोलते हैं FLB। अभी मैं कह रहा था ना FLB आपको बताऊंगा। FLB क्या है? फ्लाईलाइट business पार्टनरशिप। इसमें कोई भी एरिया रिक्वायर्ड नहीं है। इस business को आप अपने घर से कर सकते हैं, अपने ऑफिस से कर सकते हैं, अपना जो भी जहां भी आप उठते बैठते हैं वहां से वो काम कर सकते हैं। इसके लिए कोई investment नहीं लगना आपको, इंफ्रास्ट्रक्चर पर, ऑफिस सेटअप पर, उसका रेंट, इलेक्ट्रिसिटी, स्टाफ सैलरी, कोई भी खर्चा आपको नहीं करना, ना फिक्स्ड ओवरहेड ना वेरिएबल ओवरहेड। दूसरा, हमने ये देखा कि जो हमारा HNI client है वो ये चाहता है कि कंपनी का एग्जीक्यूटिव हमारे पास आए, तो कंपनी के एग्जीक्यूटिव के पास सैंपल होना चाहिए। और यही बात जब हमने ओपन पब्लिक को कहा कि आप हमारे FLB पार्टनर बनो, हम आपको एक देंगे शोरूम ऑन द व्हील। अब शोरूम ऑन द व्हील का कॉन्सेप्ट क्या है? 24 बाई 16 इंचेस का हमने एक ब्रीफकेस डिजाइन किया। उस ब्रीफकेस के अंदर हमने cabinet, shutter, hardware, accessories, catalogue और कुछ डिफरेंट डिफरेंट सैंपल्स ये बनाकर हमने तैयार किया, क्योंकि हर HNI client ये चाहता है कि कंपनी का एग्जीक्यूटिव मेरे पास आए। तो कोई भी पर्सन एक नॉमिनल investment में, इतनी कम investment में जिसमें एक मोबाइल फोन भी अच्छा नहीं आता, एक स्मार्टफोन की भी बात करूं ना, चालीस पचास हजार रुपए से एक डेढ़ लाख रुपए तक के स्मार्टफोन मार्केट में अवेलेबल हैं। तो सिर्फ पैंतीस हजार रुपए की इस किट के साथ आप कंपनी के FLB पार्टनर बन सकते हैं, फ्लाईलाइट business पार्टनरशिप कर सकते हैं। और वो business जहां पर लोग साठ सत्तर लाख रुपए से लेकर दस बारह लाख रुपए लगाकर डीलरशिप के रूप में इस business को कर रहे हैं, वो सिर्फ पैंतीस हजार रुपए के investment पर business शुरू किया जा सकता है। तो FLB एक ऐसा मॉडल है जहां पर कोई भी व्यक्ति आसानी से अच्छा पैसा कमा सकता है। लेकिन एक क्राइटेरिया है कि देखिए, दो तरह के business हैं, एक कैपिटल इंटेंसिव और एक लेबर इंटेंसिव। कैपिटल इंटेंसिव का मतलब बहुत ह्यूज पैसा लगाया और business का शुभारंभ कर दिया। लेबर इंटेंसिव क्या है? जहां हमने मेहनत की और मेहनत करके पैसा कमाया। तो जो लेबर इंटेंसिव मेथड है उसमें उस पर्सन के पास कुछ क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए। जैसे सबसे पहली क्वालिफिकेशन क्या है कि उसके पास गुड कम्युनिकेशन स्किल्स होनी चाहिए। शोरूम पर तो क्या होता है ना, जब क्लाइंट आता है तो वो शोरूम के ऑरा को देखकर प्रभावित हो जाता है। तो अगर एग्जीक्यूटिव में काबिलियत कम भी हो ना तो भी कस्टमर सेटिस्फाई हो जाता है, क्योंकि वो एक बहुत बड़ा ऑरा देख रहा होता है। लेकिन जब आप सैंपल लेके किसी के यहाँ जाते हैं तो आपका कम्युनिकेशन स्किल बहुत बढ़िया होना चाहिए। अगर आप FLB पार्टनर बनना चाहते हैं तो आपका कम्युनिकेशन स्किल बेहतर होगा, तब भी आप बेहतर परफॉर्म कर पाएंगे। और ऐसा नहीं है कि कोई व्यक्ति जन्मजात कम्युनिकेशन स्किल्स को लेकर पैदा होता है, धीरे धीरे इसका अनुभव करके, इसकी ट्रेनिंग करके, इसके बारे में सीख कर, समझ कर, इसके बारे में स्टडी करके, आसानी से प्रैक्टिस करके एक व्यक्ति अच्छा कम्युनिकेटर बन सकता है। तो कम्युनिकेशन स्किल होनी चाहिए, बिग ड्रीमर होना चाहिए, उसके मन में एक ड्रीम होना चाहिए कि मुझे वो business करना है जिस business में साठ सत्तर लाख रुपए लगते हैं। और यही मानकर वो काम करता है कि साठ सत्तर लाख का मैंने investment किया है, लेकिन मेरे पास एक सैंपल किट है, शोरूम होने के बाद भी मैं कस्टमर के जाता हूं और वहां पर उनको सैंपल दिखा के डील लेके आता हूं। तो ड्रीम बड़ा होना चाहिए उनका, फास्ट लर्नर होना चाहिए। क्यों? क्योंकि जो एग्जीक्यूटिव है ना, FLB पार्टनर है हमारा, उसकी रेगुलर ट्रेनिंग होती है कि भाई कैसे काम करना है, कैसे क्लाइंट से मिलना है, कैसे लीड जनरेट करनी है, लीड जनरेट करने के बाद उनसे क्या कम्युनिकेशन करना है, फिर जब क्लाइंट से मीटिंग हो तो सैंपल कैसे दिखाना है, सैंपल के बाद नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, फिर डील कैसे क्लोज होगी, डील क्लोज होने के बाद जो पेमेंट आई है उससे आगे हम प्रोडक्ट कैसे डिलीवर करेंगे। ये सारी की सारी ट्रेनिंग जब कोई व्यक्ति समझता है ना तो उसको फास्ट लर्नर बनना पड़ता है। क्यों? जितनी जल्दी जल्दी चीज़ों को सीखेगा, समझेगा, अच्छे से अपने करियर को डेवलप कर पाएगा। हार्ड वर्कर होना चाहिए। ये काम ना FLB वाला ये लेजी लोगों के लिए नहीं है, ये उन लोगों के लिए जो मेहनत करने के लिए तैयार हैं। उनको पता लगा कि ठीक है 15 किलोमीटर डिस्टेंस से क्लाइंट का कॉल आया और पता है कि वो क्लाइंट 10-12 लाख रुपए का प्रोडक्ट मुझसे ले सकता है, तो वो व्यक्ति हार्ड वर्कर होना चाहिए। ये नहीं कि ठीक है मैं जाऊंगा, कल देखूंगा, परसों देखूंगा। कहते हैं ना कि मौका जो मिलता है ना लाइफ में, उसको हमेशा अचीव करना चाहिए, सबसे पहले करना चाहिए ताकि कोई और उसको ग्रैब ना कर ले। इसीलिए हार्ड वर्कर होना चाहिए और रेडी टू मीट पीपल, उसको मज़ा आना चाहिए लोगों से मिलने से, क्योंकि एच एन आई क्लाइंट से मिलना तो हर व्यक्ति चाहता है, पर उसके पास कोई ऐसा प्रोडक्ट या सर्विस नहीं होती कि एच एन आई से मिल सके, उनके बारे में समझ सके, उनके टेस्ट एंड प्रेफरेंस को समझ सके। तो वो व्यक्ति के अंदर एक हैबिट होनी चाहिए कि उनको लोगों से मिलने में मजा आता हो। अगर ये क्वालिफिकेशन आपके अंदर है ना, तो आप आसानी से कंपनी के FLB पार्टनर बन सकते हैं। और FLB पार्टनर बनने के बाद जब आपको लगे कि हाँ भाई सेटअप बहुत बढ़िया हो गया, इंफ्रास्ट्रक्चर बढ़िया हो गया, अर्निंग मेरी बढ़िया हो गई, तो आप dealership showroom, franchise showroom, exclusive premium franchise showroom खोलकर कैपिटल इंटेंसिव मेथड से बहुत अच्छे से अपनी टीम रखकर बहुत सारा काम कर सकते हैं। अब मेटास ओवरसीज लिमिटेड के ब्रांड Mettas Lifestyle के FLB पार्टनर बनने के लिए ना यहाँ एक नंबर दिया है, आप इस नंबर पर कॉल करें या इस नंबर पर व्हाट्सएप करें ट्रिपल एट। जैसे ही आप ट्रिपल एट व्हाट्सएप करेंगे ना, ध्यान रखिएगा कॉल भी कर सकते हैं या FLB बनने के लिए इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करें। और व्हाट्सएप क्या होगा, ट्रिपल एट। जैसे ही आप ट्रिपल एट व्हाट्सएप करेंगे तो FLB से संबंधित सारी इंफॉर्मेशन आपके पास आ जाएगी। उस इंफॉर्मेशन को ध्यान से देखें, समझें, और अगर आपको लगता है कि आप FLB पार्टनर बनना चाहते हैं, एक ऐसी इंडस्ट्री में आना चाहते हैं जिसमें वो छह बेसिक एलिमेंट हैं जो एक बड़े business में होने चाहिए, तो आपका हम हमारी टीम में बहुत स्वागत करते हैं। आपके मन में इसके अलावा कोई भी प्रश्न हो तो वो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर पूछें या इस नंबर पर कॉल करके FLB के साथ साथ कंपनी की इंफॉर्मेशन भी जरूर लें। और साथ ही साथ मैं आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे कंपनी आउटलेट पर, कंपनी शोरूम पर, ताकि आप देखें और समझें कि यस, एक HNI क्लाइंट के लिए बेहतर प्रोडक्ट और हाई प्रोफाइल business क्या होता है। business के आइडियाज भी इसी तरह से मिलते हैं जब आप business यूनिट्स पर जाते हैं। कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि यहां पर मिलती है आपको business से रिलेटेड बेस्ट वीडियोस। और बहुत जल्दी मेरा एक training program ROPE, result oriented program for entrepreneurs आने वाला है। उस प्रोग्राम की इंफॉर्मेशन के लिए आप हमारी टीम को कांटेक्ट करें। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।